हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS Hindi.
A very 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 warm hearted welcome to all of you. This side is Abhinav Kumar Bohre और मैं आपके समक्ष लेकर प्रस्तुत हूं एक बहुत ही इंपॉर्टेंट न्यूज अपडेट के साथ एक Critical Analysis. यहां हम बात करने वाले हैं लेजेंडरी M.S. Swaminathan जी के कंट्रीब्यूशन के बारे में और साथ ही स्पेसिफिकली हम चर्चा करेंगे green revolution के नेगेटिव और पॉजिटिव डायमेंशंस के बारे में। याद रखिए, ये वीडियो अगर आप 20 टू 30 मिनट्स ध्यान से देखें तो आपके सोचने समझने के दायरे को, आपके डायमेंशंस को एक नया आयाम देगा। मैं दावे के साथ कहता हूं कि आपके पास ऐसी कुछ इंफॉर्मेशंस होंगी जो आपके लिए बहुत क्रूशियल होंगी, जानना, समझना और एक अवेयर सिटीजन के फॉर्म में उनके बारे में समझना। तो चलिए सबसे पहले न्यूज देखें तो भारत रत्न, जो भारत का सबसे बड़ा नागरिक सम्मान है, उसे सम्मानित किया जाएगा। भारत रत्न सम्मान से सम्मानित होंगे बेसिकली M.S. Swaminathan. अब ये जो सम्मान है ये इनके एग्रीकल्चरल फील्ड में, एग्रीकल्चरल सेक्टर में इनके बड़े कंट्रीब्यूशन के लिए दिया जा रहा है। अब अगर हम इस चीज को थोड़ा सा आगे ले जाएं और आपके अंदर एक सोचने के नए डायमेंशन को जन्म दें, तो अगर मैं आपसे कहूं कि बेसिकली पंजाब हरियाणा के लिए आपने शायद मूवी सुनी होगी, देखी होगी, उड़ता पंजाब, जहां ड्रग प्रॉब्लम को स्पेसिफाई करा गया पंजाब हरियाणा के क्षेत्र में। इसी प्रकार से अगर मैं आपसे कहूं पंजाब में एक ट्रेन चली थी एक समय पर जिसे कैंसर ट्रेन के नाम से जाना जाता था, जो राजस्थान के अलवर डिस्ट्रिक्ट तक जा रही थी, और अगर मैं आपको बताऊं तो नियर अबाउट 100 लोग प्रति 1 लाख, ये एक बड़ा आंकड़ा है, पंजाब में देखने को मिलता है कैंसर पेशेंट का। इसी तरीके से अगर मैं आपको कहूं कि उत्तर प्रदेश और इसके आसपास बिहार वाले एरिया में ज्यादा से ज्यादा बुर्का और पर्दा सिस्टम देखने को मिलता है, इसका नेक्सस है green revolution के साथ, तो शायद आपको सोचने में यह बात मजबूर करे कि कैसे ये दोनों चीजें इंटरलिंक है। इसी तरीके से अगर मैं आपसे कहूं साउथ इंडिया में टाइप 2 डायबिटीज का होना, एक 6 साल के बच्चे को, एक 10 साल के बच्चे को डायबिटीज का होना, ये कहीं ना कहीं ये इंडिकेट करता है कि हमने बहुत वर्षों पहले कुछ ना कुछ ऐसा करा जिसका प्रभाव आज हमें देखने को मिल रहा है। ये कुछ नेगेटिव डायमेंशन है, नो डाउट हर एक कार्य के नेगेटिव डायमेंशन होते हैं। हरित क्रांति एक बहुत एसेंशियल, बहुत जरूरी प्रैक्टिस थी भारत के लिए, जिसमें बड़ा contribution legendary M.S. Swaminathan का था, पर इसके नेगेटिव एस्पेक्ट्स भी हैं, पॉजिटिव बहुत सारे हैं, हम पॉजिटिव पर ही चर्चा करेंगे। इसी तरीके से अगर मैं आपको बताऊं तो हरित क्रांति का एक बहुत ही शानदार, बहुत ही इंटरेस्टिंग एक अंतरराष्ट्रीय और एक राष्ट्रीय बैकग्राउंड था। हम यहां से चर्चा को स्टार्ट करते हैं और एनालिसिस करते हैं green revolution के बारे में कि किस प्रकार से green revolution, हरित क्रांति भारत के लिए और विश्व के लिए इंपॉर्टेंट रहा और इसके क्या नेगेटिव डायमेंशंस रहे। तो सबसे पहले अगर मैं आपको परिचित कराऊं तो I think आपने इन फिगर के बारे में जरूर सुन रखा होगा। नाम था इनका माल्थस और इन्होंने दिया था नव माल्थीजियम या फिर नव माल्थसवाद, न्यू माल्थिज्म के नाम से इसे जाना जाता है।
इन्होंने क्या समझाया था तो ध्यान से देखिएगा। इन्होंने बताया था अपने सिद्धांत में कि वास्तविकता में, मैं आपको कहूं बहुत ही इंटरेस्टिंग है इस चीज को जानना, इन्होंने कहा था छठा मास एक्सटिंक्शन होगा। समझ जाइए भाई कि मानव पृथ्वी से समाप्त होने वाला है। और कारण इन्होंने बताया था, याद रखिए इनकी रिसर्च बहुत समय तक ट्रेंड में नहीं आई थी, बहुत सारे लोगों ने इस चीज को एक्सेप्ट नहीं करा था, लेकिन जब इनकी थ्योरी, इनका सिद्धांत सही सिद्ध होता हुआ दिखाई दिया तब इसने क्रांतिकारी परिवर्तन लाए थे। इसमें अगर मैं आपको बताऊं तो इन्होंने दिया कि भाई छठा मास एक्सटिंक्शन ह्यूमंस का होगा, क्योंकि जिस गति से हम बढ़ रहे हैं, यानी कि मानव की जनसंख्या जो है एक्सपोनेंशियल ग्रोथ पर है। एक्सपोनेंशियल ग्रोथ का मतलब क्या होता है? एक्सपोनेंशियल ग्रोथ का मतलब है कि एक, चार, सोलह, बत्तीस, चौंसठ, इस गति से हम बढ़ रहे हैं और खाद्यान्न का उत्पादन एक, दो, तीन की रफ्तार से बढ़ रहा है। यानी कि मानव का विनाश तय है अगर हमने खाद्यान्न का उत्पादन नहीं बढ़ाया तेजी से और जनसंख्या को कंट्रोल नहीं करा तेजी से। यहीं से निकल के आया था परिवार नियोजन का कंसेप्ट और यहीं से निकल कर आया था green revolution का डायमेंशन। इन्होंने अपने सिद्धांत में बताया कि ह्यूमन को अगर जिंदा रहना है तो खाद्यान्न उत्पादन तेजी से बढ़ाने की जरूरत है। यह इसका वास्तविकता में धरातलीय कारण बना, अर्थात हरित क्रांति के लिए धरातलीय कारण नौ माल्थसवाद बना। और इसके पश्चात आप पाएंगे कि जो तात्कालिक कारण हमें देखने को मिले, ये 1930 के बाद से निर्मित होने वाली, खासकर 1935 के बाद से निर्मित होने वाली वर्ल्ड वॉर की कंडीशन थी। यानी कि जब वर्ल्ड वॉर हुआ तब यूरोप में जो क्राइसिस क्रिएट होना स्टार्ट हुए, इसने पूरे वर्ल्ड को, खासकर यूएसए और मैक्सिको जैसे देशों को समझाया कि डियर हमें अपना खाद्यान्न उत्पादन बढ़ाना पड़ेगा, क्योंकि आने वाले समय में खाद्यान्न उत्पादन हमारे लिए पर्याप्त नहीं होगा। अब नव माल्थसवाद का होना यह पृष्ठभूमि और तात्कालिक कारण बना। अब इसी के बाद यूएसए ने अपने देश में जो है वो हरित क्रांति एग्जीक्यूट करी। यहां पर नॉर्मन बोरलॉग का नाम आता है, जिन्हों जो मेक्सिको से बेसिकली जो है उन्होंने नए प्रकार के डॉर्फ वैरायटी का उपयोग करा था। मैं आपको आगे इसके बारे में बताऊंगा, बौनी फसलों के बारे में उपयोग करा गया था, चर्चा होगी आगे इस वीडियो में, तो ध्यान से सुनिएगा। यह बना अंतरराष्ट्रीय बैकग्राउंड, अर्थात नव माल्थसवाद और वर्ल्ड वॉर का होना। इसके बाद जो भारतीय पृष्ठभूमि थी यह काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग है, समझिएगा इस चीज को। अगर मैं आपसे आधारभूत कारणों के बारे में बात करूं तो उपनिवेश काल में कृषि का कोई विकास नहीं हुआ था, हमारी बहुत ज्यादा एग्रीकल्चरल ग्रोथ हुई नहीं थी, उल्टा एक्सप्लॉइटेशन हुआ। और साथ ही जब हमें आजादी मिली भी तो जैसा आप देख पाएंगे कि प्रारंभिक चरणों में बेसिकली हमारी कृषिगत योजनाएं बहुत अधिक सफल नहीं हुई। साथ ही अगर मैं आपको तात्कालिक कारण बताऊं, जो खासा आधार बना था वो ये था कि यूएसए ने जरूर एक हरित क्रांति करके खाद्यान्न उत्पादन बढ़ा लिया, लेकिन इसके बाद एक परपंच इस प्रकार का रचा गया कि सभी देशों को खाद्यान्न की आपूर्ति कराना यूएसए की एक नैतिक जिम्मेदारी है, और इसके तहत चलाया गया पीएल 480 प्रोग्राम। और ये जो पीएल 480 प्रोग्राम था, इसमें जो विकासशील देश थे या जो न्यूली इंडिपेंडेंस गेन करने वाले देश थे, वो बेसिकली यूएसए से जो है वो अनाज ले सकते थे बहुत ही कम दरों पर। इसी पर हमारे पीएम इंदिरा गांधी मैम का विजिट होता है और अगर मैं आपको बताऊं तो एक बहुत ही बहुत ही शर्मनाक इमेज सामने आती है, जहां पीएम के विजिट पर, यानी कि इंडियन पीएम के विजिट पर यूएसए के न्यूयॉर्क टाइम्स में एक अखबार पर, एक अखबार है, वहां पर एक फोटो छपती है। फोटो में दर्शाया जाता है इंदिरा गांधी मैम को कटोरा लिए हुए और भारत की तस्वीर के साथ, जहां यह इंगित होता है again Indian PM begging for food, फिर से भारतीय प्रधानमंत्री खाने की भीख मांगने आए हैं। यह वो एक ट्रिगरिंग मोमेंट रहा भारत के लिए भी, इंदिरा गांधी मैम के लिए भी, जहां भारत ने डिसाइड करा कि अब भारत जो है वो खाद्यान्न आयातक से निर्यातक की ओर अपनी यात्रा को इसी डेट से प्रारंभ करेगा। और मैडम का विजिट वहां के बाद सीधा हुआ इंडिया में। हमने कांटेक्ट करने का प्रयास करा नॉर्मन बोरलॉग को और वहीं से हमें एक डायरेक्शन मिला M S Swaminathan, legendary M S Swaminathan के साइड, और हमने त्रिमूर्ति भवन में, जी हां, जिस प्लेस का नाम शायद आप सभी ने सुना होगा, त्रिमूर्ति भवन में इसकी कुछ इनिशियल प्रैक्टिसेस और बहुत सारी मीटिंग्स रखी गई और भारत ने बहुत जल्दी ही इस निष्कर्ष को निकाला कि एम एस स्वामीनाथन की लीडरशिप में, जो कहा जाता है एक बहुत अच्छे फॉलोअर भी थे नॉर्मन बोरलॉग के, और नॉर्मन बोरलॉग की इवन एडवाइस पर मैडम इंदिरा गांधी ने जो है वो एम एस स्वामीनाथन को अपने साइड जो है वो अप्रोच करा था। अब इसके बाद भारत ने जो है वो green revolution अर्थात हरित क्रांति को ट्राई करा, स्टार्ट करा और 1965 के बाद सड़सठ कहें अड़सठ कहें, इस ईयर्स के बाद भारत ने जो है वो लगातार अपनी हरित क्रांति को आगे बढ़ाते हुए जब एक्सरसाइज करी तो क्रांतिकारी कुछ परिणाम सामने आए। अब क्या थे वो परिणाम, तो मैं आपको स्पष्ट तौर पर बताऊं तो जो पीएल फोर एट्टी प्रोग्राम के तहत हमें जो इंसल्ट फेस करनी पड़ी थी एक समय पर, उसका एक बहुत बढ़िया आंसर इंडिया ने दिया जब भारत ने खाद्यान्न उत्पादन सरप्लस कर कर बताया। और यहां मैं आपको बताना चाहूंगा कि हरित क्रांति में बहुत सारे लोगों का कहना है कि बहुत क्रांतिकारी बीजों का उपयोग करा गया था, बहुत क्रांतिकारी फसलों का उपयोग करा गया था, पर सच्चाई तो यह है कि सबसे महत्वपूर्ण बात थी हमारी हरित क्रांति की कि नो डाउट हमने high yield variety of seeds का उपयोग करा था, अधिक उपज वाले बीजों का उपयोग करा था, परंतु एक रिमार्केबल बात यह भी थी कि भारत ने जो खाद्यान्न उत्पादन करा था, जो प्रोडक्शन करा था, उसमें बड़ा योगदान बौने प्रकार की फसलों का भी था, डॉर्फ वैरायटी ऑफ सीड्स का भी था, यानी कि ऐसे फसल जिनका आकार थोड़ा छोटा है, उपज ज्यादा है, ताकि जो आप खाद डालेंगे वो मैक्सिमम उत्पादन के लिए उपयोग होगी, ना कि अननेसेसरी पार्ट को बड़ा करने के लिए।
अब ये जो क्रॉप हमने लाई, ये जो फसल हमने लाई, इससे उत्पादन बढ़ा और भारत का उत्पादन में एक्सपोनेंशियल ग्रोथ देखने को हमें मिलती है। पर आगे क्या होता है? आगे होता है इसके पॉजिटिव डायमेंशंस का आगमन। ध्यान से समझिएगा कि इसके पॉजिटिव डायमेंशंस में आप सबसे पहले देखेंगे कि भारत को हरित क्रांति से क्या-क्या मिला। तो सबसे पहली और सबसे महत्वपूर्ण बात, हमारा कृषिगत उत्पादन बढ़ा। हमारा जो किसान था, जो गरीब था, वो धीरे-धीरे उसकी आय में वृद्धि हुई। साथ ही गेहूँ और चावल, याद रखिए आपने सुना होगा पंजाब में एक जो है वो गाना कहा जाता था, काफी फेमस था कि मक्के की रोटी और सरसों का साग। धीरे-धीरे मक्के की रोटी और सरसों के साग को बदल दिया धान और गेहूँ ने। चावल और गेहूँ का उत्पादन गैर परंपरागत जो है वो क्षेत्रों में देखने को मिला। हमारे वो फसलें जो आज हमारे मेन फूड का पार्ट हैं वो और उनका उत्पादन हरित क्रांति के बाद ही सरप्लस हो पाया। हम हरित क्रांति के बाद खाद्य सुरक्षा के फील्ड में एक अग्रणी देश बने, हम निर्यातक देश भी बने, आयातक से निर्यातक की यात्रा हमने तय करी। और साथ ही अगर मैं आपको बताऊँ तो हमने औद्योगिक क्षेत्र में भी हरित क्रांति के द्वारा क्रांतिकारी परिवर्तन लाए, चाहे वो एग्रीकल्चर में यूज होने वाली मशीनरी हो से लेकर खाद्य प्रसंस्करण उद्योग तक। ये सारी चीजें पॉजिटिव डायमेंशन रही हरित क्रांति का। लेकिन यहां मैं आपका ध्यान इस ओर आकर्षित करना चाहूँगा कि अभी भले ही हमारे संबंध कनाडा के साथ बहुत शानदार ना रहे हों, लेकिन आपने सुना होगा कनाडा के अंदर जो पंजाबी हैं इनकी पॉपुलेशंस बहुत ज्यादा होती है, जनसंख्या बहुत ज्यादा देखने को मिलती है, एक्टिवली दिखाई देते हैं। इसकी शुरुआत भी हरित क्रांति से हुई थी। रोचक बात है कि कनाडा के अंदर जो पीएम थे उस समय, वहाँ पर भारत के हरित क्रांति के काफी चर्चा रही और इस चर्चा का परिणाम यह था कि भारत से बहुत सारे फार्मर्स को, खासकर पंजाब वाली बेल्ट से बुलाया गया था कनाडा में कि आप भारत से कनाडा आएँ और कनाडा में लोगों को सिखाएँ कि कैसे हरित क्रांति को बेटर मैनर में एग्जीक्यूट करा जाता है। अब ये सारे डायमेंशन दर्शाते हैं कि एम एस स्वामीनाथन जी के द्वारा करा गया वो कार्य भारत के विकास के लिए बहुत इंपॉर्टेंट था। लेकिन कहीं ना कहीं कहानी का दूसरा पहलू अवश्य होता है, हमेशा एक नेगेटिव डायमेंशन होता ही है। और क्या रहा वो नेगेटिव डायमेंशन? तो यहाँ मैं दो डायमेंशन पर ज्यादा फोकस करना चाहूँगा। एक रहा सामाजिक प्रभाव और दूसरा रहा पर्यावरणीय प्रभाव। कई बार कहा जाता है कि हरित क्रांति, ये मेरे शब्द नहीं है, ये बहुत सारे सोशल एक्सपर्ट्स के, बहुत सारे एनवायरमेंटल एक्टिविस्ट के, ये बहुत सारे ऐसे स्टेटमेंट हैं कि कहीं ना कहीं हमारी हरित क्रांति एक पर्यावरणीय और एक सामाजिक आपदा बनकर भी समय के साथ दिखाई देती है। क्या है इसका रीजन? तो आइए इस पर चर्चा करते हैं। अगर मैं आपसे कहूँ कि हरित क्रांति का अर्थात जो हमारा green revolution था, इसका प्रभाव क्या पूरे भारत में एक जैसा था? तो शायद आंसर है नहीं। आप मेरे पीछे देख पाएंगे कि जो पंजाब, हरियाणा और पश्चिमी यूपी वाला बेल्ट है, वहां के ज्यादातर फार्मर्स ने इसमें एक्टिवली पार्टिसिपेट करा और अच्छे रिजल्ट भी हमें देखने को मिले। पर प्रॉब्लम यह थी कि कुछ उत्तर भारत के और कुछ दक्षिण भारत के राज्यों को छोड़ दिया जाए तो हरित क्रांति सारे क्षेत्र में एक सा प्रभाव देने में असफल रही। इसी प्रकार से ये जो स्थिति थी उसने क्षेत्रीय असमानताओं को जन्म दिया और साथ में इस क्षेत्रीय असमानता ने एक बड़ा डायमेंशन हमें दिखाया। बहुत एक्टिवली समझिएगा इस चीज को, और अगर समझ में आए मेरी बात तो एक बार कमेंट सेक्शन में से मेंशन करिएगा कि जब कभी किसी स्थान पर क्षेत्रीय विषमताएं होती हैं, चाहे वो यूएसए हो चाहे वो इंडिया हो, आपको वहां पर लार्ज स्केल पर सोशल रिफॉर्म्स देखने को मिलते हैं। यहां आप पाएंगे कि तीव्र गति से पंजाब और उत्तर प्रदेश में जो है वो सामाजिक स्थितियों में परिवर्तन आया। यहां मैं आपका ध्यान केंद्रित करना चाहूंगा यूपी और बिहार के उस बेल्ट से जहां से लोगों ने हरित क्रांति में बहुत ज्यादा पार्टिसिपेट नहीं करा था, पर कुछ स्थानों पर यह काफी ज्यादा सक्सेसफुल हुई और यही कारण रहा कि जो लेबर्स थे वो माइग्रेट कर रहे थे, जा रहे थे पंजाब की ओर, जहां पर तिहाड़ी कल्चर जो है वो प्रारंभ होता है। यूपी बिहार से लोग जो है वो निकलकर पंजाब की ओर प्रस्थान करते हैं। अब इस चीज को सोशली समझने का प्रयास करिएगा। दोनों ही एरिया में प्रवास का यानी कि माइग्रेशन का एक ह्यूज इंपैक्ट आता है। यहां जिस क्षेत्र से लेबर निकलेगा, फैमिली न्यूक्लियाई अर्थात परिवार का केंद्र परिवार से बाहर निकलेगा। पेट्रियार्की सोसाइटी है, पितृसत्तात्मक समाज है, और पितृसत्तात्मक समाज में अगर मेल परिवार को छोड़कर जाता है तो मेल का स्थान एक दूसरा मेल जो शायद पहले रिटायर हो चुका है इस गद्दी से, वो दोबारा इस गद्दी पर बैठेगा, यानी कि 25 साल पुरानी मानसिकता से पुनः परिवार को डील करा जाएगा। और वो मेल जो फील्ड पर उतर के समाज में हो रहे परिवर्तनों को घर तक लेकर आता, वो मेल अब फैमिली न्यूक्लियाई से निकल जाएगा। अब वो तिहाड़ी के लिए दूसरे शहर जाएगा। परिवार का हेड, परिवार का एक बुजुर्ग होगा जो ना चाहते हुए भी, सच्चाई यही है कि पुरानी मानसिकता से ही परिवार को लीड करेगा। और वो परिवर्तन जो समाज में समय के साथ आ रहे हैं, वो परिवर्तन समाज के परिवार तक नहीं पहुंच पाएंगे। यानी कि समाज में हो रहे परिवर्तन परिवार में नहीं होंगे, जिससे परिवार में परिवर्तन नहीं होगा, और परिवार ही सबसे छोटी इकाई होती है समाज की, अर्थात समाज में हो रहा परिवर्तन भी धीरे-धीरे स्थिर होता जाएगा। अब इससे होगा क्या? इससे दो प्रभाव आपको दिखाई देंगे। अगर प्रैक्टिकली देखना हो तो आप पाएंगे यूपी और बिहार की बेल्ट में ध्यान से देखिएगा, अक्सर अगर हम green revolution के समय की बात करें तो इस समय और इसके आसपास जन्मे बच्चों को ध्यान से देखिएगा, परिवार का पहला चाइल्ड जो है वो अगर मेल है तो जनरली वो शिक्षित नहीं होता। हाँ, ये जरूर होगा कि दूसरा या तीसरा चाइल्ड शिक्षित हो, सहज रूप से अपवाद संभव है, लेकिन ये देखने को मिलेगा।
रीजन सिंपल है, परिवार का हेड एक बुजुर्ग है, बुजुर्ग व्यक्ति अपने साथ के लिए एक युवा व्यक्ति को जो घर का बड़ा लड़का होगा उसे रखेगा, इस कारण शिक्षा की कमी होगी। अब इस तरीके से एक स्थान पर ज्यादा से ज्यादा बुर्का और पर्दा सिस्टम आपको देखने को मिलेगा, क्योंकि फैमिली पुराने रूल्स से गवर्न हो रही है। और यहां से जो निकला व्यक्ति है वो पंजाब जाएगा, और पंजाब जाने पर अचानक से वो कम्युनिटी पूरी जो शारीरिक रूप से काफी सुदृढ़ थी, मजबूत थी, जो कृषि फील्ड में जाकर सीधा काम करती थी, अब वो फील्ड, अब वो पूरी जनरेशन जो है वो आराम करेगी, क्योंकि लेबर अवेलेबिलिटी ज्यादा है, लेबर सब पर्याप्त हैं, और पर्याप्त लेबर होने पर शारीरिक श्रम रुक जाएगा। शारीरिक श्रम रुक जाएगा तो सिंपल सी बात है, खाली समय और अन्य गतिविधियां। यहां से जन्म होता है पंजाब के अंदर ज्यादा से ज्यादा, एक कॉइन ऑफ मैडनेस थ्योरी है, किसी दिन डिटेल में चर्चा करेंगे इसके बारे में, कि अचानक से धन संपदा बढ़ने से कई बार इस प्रकार के डिफॉर्म्स देखने को मिलते हैं। अब पंजाब हरियाणा का क्षेत्र में आपको ड्रग प्रॉब्लम दिखेगी समय के साथ, लॉन्ग टर्म जाने पर 25-30 साल में बाद ये प्रभाव धीरे-धीरे स्पष्ट रूप से दिखाई देते हैं। अब पंजाब हरियाणा में ड्रग का प्रॉब्लम हो या फिर बुर्का और पर्दा का प्रॉब्लम हो, नॉर्थ इंडियन बेल्ट में हमें देखने को मिलता है। याद रखिए इसका प्रभाव पर्यावरणीय भी काफी घातक रहा। अगर मैं आपको सीधा पहला एक रीजन बताऊं तो एक रिपोर्ट थी, इसकी सत्यता के प्रमाण हम ज्यादा नहीं मानते, लेकिन ऐसा कहा जाता है वेस्टर्न वर्ल्ड में कि भारत में एक समय पर इतना डीडीटी उपयोग करा गया कि आज का अगर कोई मेल है, ये दशक की बात है 2000 से 2010 के बीच में, जहां कहा जाता है कि हरित क्रांति के दुष्प्रभाव के रूप में आप पाएंगे कि एक एवरेज इंडियन मेल की बॉडी में नियर अबाउट 250 ग्राम तक डीडीटी होता है, और ये डीडीटी सफिशिएंट होता है कैंसर कॉज करने के लिए, ऐसा कहा जाता है। सत्यता कितनी है शायद हमें नहीं पता, लेकिन हमें एक बात अच्छे से पता है कि पंजाब हरियाणा का वो बेल्ट जहां पर मास लेवल पर केमिकल फर्टिलाइजर और इंसेक्टिसाइड पेस्टिसाइड्स का उपयोग करा गया था, ये सारे इंसेक्टिसाइड पेस्टी के उपयोग होने से आप पाएंगे कि पंजाब हरियाणा की बेल्ट में मैसिव कैंसर के केसेस देखने को मिले। लंग कैंसर से लेकर अदर हर एक टाइप का कैंसर जो रेयर होता है, इवन वो कैंसर्स भी देखने को मिले। कारण सिर्फ ये था कि यहां पर एक्सेसिव केमिकल फर्टिलाइजर, इंसेक्टिपेस्टी का यूज होने से ये बायो एक्यूमुलेंट की तरह कार्य करते हैं, जैव संचयक की तरह कार्य करते हैं और धीरे-धीरे करके मानव शरीर में बढ़कर ये कैंसर कॉज करते हैं। इसी प्रकार से यूट्रोफिकेशन की आपको स्थिति देखने को मिली। नोटिस करिएगा, अगर आप नॉर्थ इंडियन बेल्ट से बिलोंग करते हैं, आपके पेरेंट्स जरूर बताएंगे कि गांव में एक जो है पुराना तालाब हुआ करता था, अब वो तालाब समाप्त हो चुका है, वहां मैदान बन चुका है। कहां गया वो मैदान, कहां गई वो झील?
यूट्रोफिकेशन के कारण झीलें धीरे धीरे कर कर अवसाद से भर जाती हैं, सेडिमेंट्स के डिपॉजिट से ये खत्म हो जाती हैं। इसी प्रकार से आप पाएंगे यूपी और बिहार में, खासकर खासकर अगर मैं स्पष्ट रूप से बात करूं तो पंजाब वाले एरिया में पराली जलाने का कल्चर बहुत तेजी से बढ़ा। और अगर मैं आपसे कहूं पराली जलाना जो है वो शुरुआत से नहीं था, बिल्कुल था, लेकिन जैसे जैसे हरित क्रांति बढ़ी, यहाँ लेबर्स आए, माइग्रेशन बढ़ा, और जैसे ही मनरेगा स्कीम आती है लेबर्स का माइग्रेशन कहीं ना कहीं बंद हो जाता है। अब वो जनरेशन जो बहुत ज़्यादा शारीरिक श्रम करने के लिए यूज टू नहीं थी, वो एक आसान आसान जो है वो रास्ता अपनाना प्रेफर करती है। पराली जलाना तेज़ हो जाता है। पराली जलाने से धीरे धीरे करके प्रदूषण का स्तर और तेज़ी से बढ़ता है और डिजीजेज आती हैं। इसी तरीके से अगर मैं आपको बताऊं तो भूमि का अतिदोहन प्रारंभ होता है, जो सॉइल है वो और भी ज्यादा सलाइन होती जाती है, लवणीय मृदा में बदलती जाती है, तेज अपरदन होता है। पंजाब के लिए अगर मैं आपको बताऊं तो उत्तर के साइड से छोस नाम से सीजनल रिवर्स आती हैं जो एक बेडलैंड टोपोग्राफी अर्थात उत्खात भूमि का निर्माण करती हैं। पंजाब सिकुड़ता है ऊपर की दिशा से, नीचे की दिशा से और भी तेजी से मरुस्थलीकरण होता है। राजस्थान से सैंड ड्यून आते हैं जिसे ध्रियान कहते हैं। हमारा प्यारा पंजाब छोस और ध्रियान के बीच में फंसकर रह गया है। ये कुछ ऐसे प्रभाव रहे हरित क्रांति के जो नेगेटिव फॉर्म में हरित क्रांति को डिफाइन करते हैं, पर यह लॉन्ग टर्म इफेक्ट है। और मैं स्पष्ट कर दूं कि हरित क्रांति भारत के लिए इसेंशियल डायमेंशन था, हमारे लिए बहुत ज़रूरी थी, हमारी खाद्यान्न आपूर्ति के लिए एक क्रांतिकारी कदम था। ये नेगेटिव डायमेंशन है। एक बहुत बहुत फेमस राइटर ने कहा है कि हर एक प्रकार की मानवीय गतिविधि किसी न किसी प्रकार से पर्यावरण पर नकारात्मक प्रभाव लाती ही है। अब यहां जो हमारा ये डायमेंशन है, हमारा ये डिस्कशन है, ये एंड होता है। याद रखिए कि आप अगर इसी प्रकार के और वीडियो देखना चाहते हैं तो अपनी राय कमेंट सेक्शन में जरूर मेंशन करिएगा। मैं डेफिनेटली हर एक बच्चे का कमेंट रीड करता हूं। साथ ही मैं आप सभी को इन्फॉर्म करना चाहूंगा कि StudyIQ के P to I batches start हो चुके हैं, इसमें क्लासेस स्टार्ट हो चुकी हैं कल की डेट से। और अगर आप इसमें एडमिशन लेना चाहते हैं तो आपके लिए गोल्डन अपॉर्चुनिटी है, अभी विंडो ओपन है, आप चाहें तो पी टू आई बैचेस को ज्वाइन कर सकते हैं। ये ज्वाइनिंग आपकी जर्नी को और भी ज़्यादा स्मूथ कर देगी। वन टू वन मेंटरशिप मिलेगी आपको, कैप के प्रोग्राम अर्थात करंट अफेयर का कंपाइलेशन डेली मिलेगा, वन आवर का वीडियो, थ्री आवर की लाइव क्लासेस होंगी, सिलेबस को पूरा कवर करा जाएगा एक्सपर्टी के साथ, और साथ ही आपको टेस्ट सीरीज, स्टडी मटेरियल सारा कुछ प्रोवाइड करा जाएगा along with a crash course. SIP के नाम से ये क्रैश कोर्स होता है। साथ ही प्री क्वालिफाई होने पर मेंस रेसिडेंशियल प्रोग्राम की आपको सुविधा दी जाएगी और वो सारी चीजें जो आपको आईएएस एग्जाम निकालने के लिए आवश्यक हैं ये प्रोवाइड करी जाएगी StudyIQ के द्वारा। ए के लाइव कोड का, फैकल्टी कोड का यूज करिए, इस कोर्स को ज्वाइन करें और अपनी जर्नी को स्मूथ बनाएं।
मिलते हैं इसी प्रकार से एक नेक्स्ट वीडियो में। Have a very nice day. Thank you.
Hindi में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS हिंदी।